अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी चिकन पकौड़ा बनाने की रेसिपी। बिल्कुल सिंपल सी इजी सी रेसिपी है ये, पर बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही ज़बरदस्त पकौड़े बनते हैं। और इसे बनाने के लिए जो भी चीज़ें चाहिए वो सब हमारे घर में इज़िली अवेलेबल भी होते हैं। तो फिर चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। चिकन के पकौड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पे 150 ग्राम ले लिया है बोनलेस चिकन। और चिकन के हमने इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस कट करके ले लिए हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी साइज़ की प्याज बिल्कुल बारीक कट की हुई, और वन थर्ड टीस्पून डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, और वन थर्ड टीस्पून ही इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, वन थर्ड टीस्पून ही डाल देंगे चाट मसाला पाउडर, और अब हम इसमें डाल देंगे वन थर्ड टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही में तीखापन भी कम होता है। और अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ते। मैंने यहाँ पे पाँच कड़ी पत्ते लिए हैं जिन्हें बीच से कट करके डाल दिया है। और फोर टेबल स्पून डालेंगे इसमें धनिया की पत्ती कट की हुई बारीक। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और आधे नींबू का हम इसमें डाल देंगे रस। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप बेसन। और पकौड़े को बिल्कुल क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो इसकी जगह आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और डालने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। और इसे भी डालने के बाद अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। तो इसमें पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें सिर्फ़ और सिर्फ एक टेबल स्पून के करीब पानी डालेंगे, इतना इनफ है। और डालने के बाद हम इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया है, ये तैयार है। अब हम इसे रख देंगे 20 से 25 मिनट तक सेट होने के लिए और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल को गर्म होने देंगे। तो तेल अब अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पकौड़ों को। और एक बार में जितने पकौड़े आए उतना ही डालें, एक साथ बहुत ज़्यादा ना डाल दें। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। और पकौड़ों को हमें हर साइड से गोल्डन ब्राउन क्रिस्प होने तक फ्राई करना है। तो हम इसे फ्राई कर लेंगे। और इसी तरीके से हम इसे चलाते हुए ऊपर नीचे करते हुए गोल्डन ब्राउन क्रिस्प करेंगे ताकि ये हर साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प हो जाएं। और फ्लेम को हमने मीडियम रखा है ताकि ये अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए, बाहर से भी बिल्कुल क्रिस्पी रहें। तो फ्लेम को मीडियम ही रखना है।
तो अब हमारे जो पकौड़े हैं ये बिल्कुल अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन क्रिस्प हो चुके हैं, अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ये आप देख सकते हैं कि ये कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।